लोडी पंजाबियों का एक मुख्यत हुआ रहे हैं लोडी का यतिवार मकर संक्रांती के पहले मनाया जाता है जिसमें पंजाबी लोडी जला कर उसमें तिल गुड मुंफली और दानी त्यादी चड़ा कर उसके अगल बगल चारो और भांगडा और गिद्दा करते हैं यह तज़्वीरे वाराणती के हैं जहां चौका घटिस्तित संकूल भवन के प्रांगण में लोडी का तेवहार मनाया गया आपको बता दें कि इस कारेक्रम का आयोजन हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी एक कदम और सामाजिक संस्था की ओर से आयोजित क्या गया था इस कारेक्रम की खास बात यह रही कि इसमें सिर्फ पंजाबी ही नहीं बल्कि सभी धर्म के लोगों और महिलाओं ने शामिल शवाना जी इस किस तरह करकरन किया जा रहा क्या उद्देश से एक अदम संस्था हट साल यह जो है नहीं साल का आन्वन करें बन जो भी धलत फैमियां उनकों इस साल में जलाके नई सूच और नहीं से अधर्वार्वाट तब वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि कैसे सभ भी महिलाएं एक साथ लोडी में आग लगा कर उसमें तिल गुड धान चड़ा कर लोडी के चारो ओर जूम कर नाच रही हैं वहीं से उसर पर मीडिया से बात करते हुए इस कारिक्रम की आयोजक शाबाना अस्ताब ने कहा कि इस कारिक्रम को कराने का हमारा उद्देश है कि इस अप में भाई चारा बड़े और सभी जाती धर्म से उपर उठकर एक साथ नए साल का आगमन कर लोडी का पोगरा मनाया जा रहा है यह मकर सकरांती की एक दिल पहले उता है और बहुत ही धूम धाम से इसको मनाया जाता है आग जराके अगल वगल लोग दांस करते हैं औ और उस होलिका में दाना और तिल डालते हैं ताकि जितने पाप है उगों जल जाए और जिनके हाँ नई साधी हुई होती है या जिनके हाँ पहले बच्चे की जनम दिन होता है या पहले बच्चे का लोडी के पहले हुआ होगा तो वो लोगों किया और भी धूम धाम से मना जाता है और पंजाब वेगारा में, लोग लोडी में, लोडी मांगने घर घर जाते हैं, और घरों से उनको दाना, वेगारा, खिलपटी वेगारा दी जाते हैं। आज के कारिकरम का महत यही है कि जो भी एक तरह का नया फसल की सुरुवाद भी होती है पंजाब में और आज से यह नय साल की सुरुवाद पंजाब में हो गई और अब सुब दिन यह आगे चलेगा वही लोडी के बारे में खास बात बताते हुए वाराण से वैपार मंडल के अध्यक्ष अजीत सिंग बग्गा ने कहा कि लोडी का तेवार पंजाब में नई फसलों से जुड़ा हुआ एक खास तेवार है रिपोर्टर्स पेच की खास तेवार